आप सभी को नए साल की ढेरों शुभकामनाएँ। नया साल है और जो कुछ हमने पिछले दो सालों में देखा उसके बाद मन में कई सवाल उठ रहे हैं। कैसा रहेगा ये साल, कोरोना कितना असर डालेगा, राजनीति किस करवट बैठेगी, और इन सारे सवालों का जवाब देने के लिए हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं बेहद खास मेहमान ज्योतिषाचार्य संजीव रंजन मिश्रा मेरे साथ। बहुत स्वागत है सर आपका abp news पर।
धन्यवाद।
सर, आपके मन में भी बहुत सारे सवाल होंगे, आपने लोगों से भी इन सवालों के बारे में सुना होगा। तो सबसे पहले तो देखिए, नए साल की शुभकामनाएं आपको, और यही मेरा सवाल और दर्शक भी आज यही जानना चाहेंगे कि देश के लिए आने वाला ये साल कैसा रहने वाला है।
धन्यवाद। प्रारंभ में मैं बता दूँ कि भारतीय ज्योतिष के हिसाब से ये नया वर्ष प्रारंभ होता है चैत्र शुक्ल प्रतिपदा से। अंग्रेजी तिथि के आधार पर एक जनवरी से नया वर्ष प्रारंभ होता है। वैसे आने वाले वर्षों में जो ग्रह संचरण है वो इतने ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं कि ये बहुत दूरगामी परिणाम देंगे, क्योंकि एक साथ तीन तीन ग्रह जो जो बड़े ग्रह हैं, बृहस्पति है, शनि है, राहु केतु का परिवर्तन एक साथ मार्च अप्रैल महीने में हो रहा है और इतने ज़्यादा परिवर्तन है ये ये मेजर परिवर्तन की ओर इंगित करता है, जिससे व्यापारिक क्षेत्र में हो या आर्थिक क्षेत्र में हो या राजनीतिक क्षेत्र में हो, देश और विदेश में दूरगामी परिणाम लाएँगे ये।
अच्छा, अब अगला सवाल मेरा सर, इस सवाल से आप भी बहुत बार रूबरू हुए होंगे, आपने भी लोगों के मन से सुने होंगे, यानी कि कोरोना से जुड़ा हुआ सवाल है। कोरोना जिस विस्फोट की होने की हम बात कर रहे हैं, डॉक्टर्स लगातार बताते हैं, तो आपको क्या लग रहा है कोरोना की स्थिति इस साल में क्या रहने वाली है?
जो पिछले साल जो दो साल पहले जो महामारी प्रारंभ हुई थी 2020 में, खास करके 2019 सितंबर के बाद में एक ग्रहण पड़ा था, सूर्य ग्रहण, उसके बाद में कोरोना का प्रादुर्भाव हुआ था और ये अभी कंटिन्यूड है। लेकिन जैसे ही शनि मकर राशि से कुंभ राशि की तरफ संचरण करेगा, जो कि मार्च में हो रहा है, उस समय तक ज़्यादा से ज़्यादा कोरोना का प्रभाव देखा जा सकता है। उसके बाद इसके प्रभाव कम होते नजर आएंगे या कोरोना रहेगा लेकिन उससे भय भय होने की कोई बात नहीं होगी। मैक्सिमम प्रभाव इम्पैक्ट हो सकता है मैक्सिमम रूप से, तो वो मार्च तक रहेगा। उसके बाद इसके कम होने की पूरी संभावनाएं हैं, जिससे किसी तरह का कोई भय आम जनमानस में ना पड़े।
यानी आप ये कह रहे हैं कि साल की शुरुआत में ये परेशान जरूर कर सकता है,
मार्च के बाद में ठीक हो जाएगा ये, स्थिति ठीक हो जाएगी मार्च में बाद स्थिति हो जाएगी।
बाद में स्थिति ठीक हो जाएगी, सामान्य हो जाएगी।
कुछ न कुछ इसके इम्पैक्ट रहेंगे, वैक्सीनेशन लोगों को लेना पड़ेगा, सतर्कता लोगों को बरतनी पड़ेगी, लेकिन जिस तरह की भयावह स्थिति पिछले साल हम लोगों ने देखा, वैसी स्थिति अगले आने वाले सालों में नहीं है।
ये सवाल मैं इसलिए भी पूछ रही थी क्योंकि ओमिक्रॉन का खतरा डॉक्टर्स, एक्सपर्ट्स लगातार बता रहे हैं कि बहुत ज्यादा हो सकता है।
ये नए वेरिएंट का जो खतरा है वो अधिक से अधिक हम लोग फरवरी तक महसूस कर सकते हैं। मार्च से इसके इम्पैक्ट में निश्चित रूप से कमी हो जाएगी।
अच्छा, क्या मैं ये पूछ सकती हूँ आपसे, मतलब आपको लगता है कि अब खत्म होने की कगार पर है कोरोना, या कब खत्म होगा?
फरवरी के बाद से खत्म होने की कगार पर है। खत्म कभी नहीं होगा, ये रहेगा हमेशा, लेकिन उसके उसके आपके आपके जैसे कि भय जो है या जो त्रासदी जो लोगों ने झेला या डेथ रेट जो बढ़े या लोगों की परेशानियां जो बढ़ी वो कम हो जाएंगे, वो निश्चित रूप से कम हो जाएंगे।
खतरा टल जाएगा। चलिए, कम से कम कोरोना को लेकर हम ये कह सकते हैं कि राहत हमें अगले आने वाले साल में मिले।
हाँ, अगला साल पिछला अगला साल जो है निश्चित रूप से राहत के लिए होगा।
ठीक है। अच्छा संजीव जी, अब मैं, क्योंकि राजनीतिक लिहाज से भी ये साल बहुत महत्वपूर्ण रहने जा रहा है, कई राज्यों में चुनाव भी होने वाले हैं, तो उसके बारे में आप क्या कहेंगे? राजनीति को सोचकर आपको क्या लग रहा है, कैसा रहेगा ये साल?
देखिए, एक महत्वपूर्ण बात क्या है कि जब कभी भी शनि मकर राशि से संचरण करता है तब तक विशेष राजनीतिक परिवर्तन होते हैं।
हम्म,
पिछले दो सालों से शनि जो है वो मकर राशि से संचरण कर रहा है और मकर के बाद भी अप्रैल महीने में यह कुंभ राशि से संचरण करेगा, लेकिन दो महीने के बाद में पुनः इसका मकर में वापस वापस वक्री होकर के संचरण करने लगेगा। तो शनि मोटे मोटे तौर पर पूरे वर्ष में मकर राशि को प्रभावित कर रहा है। तो मकर राशि में शनि का संचरण हमेशा विशेष राजनीतिक परिवर्तन देता है। तो बहुत से राजनीतिक घटनाएं घटेंगी, अचानक घटनाएं घटेंगी, बहुत से राज्यों में राजनीतिक परिवर्तन होने की संभावनाएं हैं। कुछ राज्यों में जो वर्तमान सरकारें हैं उनमें परिवर्तन का योग बन सकता है और कुछ नए नेता का प्रादुर्भाव होगा या पुराने नेताओं के नेता के वर्चस्व में कमी आएगी।
यानी परिवर्तन और उथल पुथल।
मेजर परिवर्तन का इंडिकेशन है। और इसको हम अगर ब्रॉडर रूप में और कहें तो पूरे विश्व के संदर्भ में बहुत मेजर घटनाओं वाला वर्ष होगा आपका 2000 2022 और 23 का।
हम्म। अच्छा, क्योंकि मैंने आपसे पहले भी जिक्र किया कि चुनाव भी हैं कई राज्यों में, तो उस लिहाज से आप क्या बताएंगे, मतलब चुनावों के लिहाज से कैसा रहने वाला है ये साल?
चुनाव के बारे में एग्जैक्ट रूप में भविष्यवाणी करना जिस समय चुनाव का डेट निर्धारित होगा उस समय करना संभव होता है। वैसे मोटे मोटे तौर पर यह कहा जा सकता है कुछ राज्यों में सरकारें परिवर्तित होंगी परिवर्तित होंगी,
ओके, यानी आप परिवर्तन की भी बात कह रहे हैं और ये भी कह रहे हैं कि कुछ बड़ा कुछ देखने को मिल सकता है राजनीतिक लिहाज से।
कुछ बड़ा देखने को मिलता है। कुछ बड़े नेताओं का नेताओं का वर्चस्व कम होगा और कुछ नए नेताओं का वर्चस्व आगे बढ़ेगा, कुछ नए लीडरशिप नए आने की संभावनाएं रहेंगी।
ठीक है, चलिए तो राजनीति की बात हो गई। अब एक और महत्वपूर्ण सवाल मैं कर लेती हूँ और जो देश की इकोनॉमी से जुड़ा हुआ है। ये सवाल इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है, अभी आरबीआई ने हाल ही में कहा कि कोरोना का नया वेरिएंट जो है वो इकोनॉमी पर भी, इकोनॉमी पर भी बहुत बड़ा असर डाल सकता है, तो इसको लेकर कैसा रहेगा ये साल?
सबसे महत्वपूर्ण ये है कि पिछले दो सालों से शनि का जो संचरण मकर राशि में हो रहा है, जब कभी भी शनि का संचरण मकर राशि में हुआ है आर्थिक रूप से कुछ न कुछ मेजर परिवर्तन हुए हैं। और शनि का मकर संचरण होना, केतु का राशि परिवर्तन होना, प्लूटो का मकर में शनि के साथ होना, ये सारे चीज़ बड़े बड़े ज्योतिष के दृष्टि से बड़े योग हैं और जो मेजर आर्थिक परेशानी को इंडिकेट करते हैं। 1930s में ग्रेट डिप्रेशन हुआ था, उसके बाद का समय, उसके बाद ये पहली बार का समय है जो पिछले डेढ़ साल दो सालों से चल रहा है, जहाँ पर पूरे विश्व में आर्थिक मंदी की की अवस्था है और मेजर आर्थिक परिवर्तन देखे देखने को मिलेंगे। भारत के संदर्भ में भी आर्थिक परेशानियाँ रहेंगी, लेकिन धीरे धीरे करके भारत की स्थिति में सुधार होगा, क्योंकि शनि जो मकर राशि में कुंभ राशि में संचरण कर रहा है, वो भारत के भारत के स्वतंत्रता स्वतंत्रता के समय जो कुंडली बनी थी उसके उसका भाग्य भाव है या कर्म भाव है, इसमें शनि का संचरण अपने घर से होना बेहतर है। तो भारत की स्थिति सुधार होगी, उतनी आर्थिक परेशानियाँ भारत के संदर्भ में नहीं दिखती हैं। धीरे धीरे करके इसकी स्थिति में सुधार हुआ। विशेष परिवर्तन, विशेष सुधार की अवस्था 2022 के अप्रैल महीने के बाद है, लेकिन परेशानियाँ बनी रहेंगी। कुछ सेक्टर बहुत ज़्यादा प्रभावित होंगे और उनसे कुछ सेक्टर ज़्यादा प्रभावित होंगे और कुछ सेक्टर में विशेष प्रगति हो सकती है।
जैसे?
एक सबसे महत्वपूर्ण चीज़ वह है, वह यह है कि आपका शेयर मार्केट में काफ़ी उतार चढ़ाव की अवस्था रहेगी, जो पिछले नवंबर से चल रहा है, आने वाले मार्च तक ये काफ़ी उतार चढ़ाव की अवस्था रहेगी। काफ़ी इरेटिक मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा शेयर मार्केट, कैपिटल मार्केट में।
और अगर मैं कहूँ, मतलब आपने कहा कि सुधार होगा लेकिन बहुत धीमी गति से, तो मतलब महँगाई जो है अभी वो बनी रहेगी।
महँगाई आपको बनी रहेगी, लेकिन डेवलपमेंट भी आपको होना है। अप्रैल के बाद में भारत की स्थिति पहले की तुलना में बेहतर जरूर होगी।
ठीक है, और कुछ सेक्टर्स की भी आप बात कर रहे थे कि बहुत ज़्यादा प्रभावित हो सकते हैं वो।
जिसमें ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर है वो ज़्यादा प्रभावित होगा।
हम्म।
स्टील सेक्टर में भी थोड़ा गिरावट रहेगी, फिर बाद में इसकी स्थिति में सुधार होगा। गारमेंट सेक्टर वर्ष के प्रारंभ में बहुत अच्छी स्थिति में नहीं रहेगा, लेकिन बाद की अवस्था में इसकी स्थिति अच्छी रहेगी। क्योंकि शनि जो है लेबर फोर्स को इंडिकेट करता है, तो बहुत जगह जगह पर कुछ लेबर अनरेस्ट देखने को मिल सकते हैं। एग्रीकल्चर सेक्टर में स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, एग्रीकल्चर में ज़्यादा इंप्रूवमेंट की का इंडिकेशन है जो आने वाले वर्षों में मार्च के बाद देखने को मिलेंगे।
ठीक है। अच्छा, आप कुछ और चुनौतियों की भी बात कर लेते हैं। आपको क्या लग रहा है किस तरह की अ, कोई प्राकृतिक आपदाएँ या फिर चुनौतियाँ देश को परेशान कर सकती हैं इस साल?
ये महत्वपूर्ण चीज़ क्या है कि मार्च महीने में शनि का शनि का राशि परिवर्तन है, मार्च महीने में ही बृहस्पति का राशि परिवर्तन है और उसी के आसपास आपका राहु और केतु भी संचरण राशि परिवर्तन कर रहे हैं। ये चार चार ग्रह, मेजर ग्रह का राशि परिवर्तन होना किसी मेजर इवेंट्स को डिनोट करता है। मेजर इवेंट्स का मतलब अर्थक्वेक की संभावनाएं बनाता है, कोई नेचुरल कैलेमिटी हो जाए, वोल्केनो का इरप्शंस हो जाए, या फिर जैसे कि आपको तूफान, इस तरह की स्थितियां इंडिकेट करें। और इसी साथ साथ में अप्रैल महीने में दो दो ग्रहण लगेंगे जो मेष राशि में और तुला राशि में पड़ेंगे, अगले साल में पड़ेंगे। तो इसमें मेष राशि में ग्रहण का पड़ना नेचुरल जोडियाक के फर्स्ट साइन को इंडिकेट करता है, तो यह काफ़ी बड़े परिवर्तन की ओर दे रहा है। तो कुछ ना कुछ प्राकृतिक रूप से कुछ ना कुछ घटनाएँ घटने की संभावनाएं रहेंगी, खास करके आपको दुर्घटना, रेल, एरोप्लेन दुर्घटनाएं भी देखने को मिल सकती हैं।
विशेष परेशानी की बात नहीं है, लेकिन कुछ परेशानियाँ जरूर रहेंगी, कुछ नेचुरल कैलेमिटी का, का योग अगले साल बनेगा।
ठीक है। अच्छा संजीव जी, पे अब मैं चाहती हूँ कि आप देश से कुछ कहना चाहते हैं, कुछ खास ख्याल लोगों को रखना होगा, किसी बात की तरफ ध्यान ज़्यादा अगर आप आकर्षित करना चाहें।
देखिए, शनि का संचरण मकर राशि में और कुंभ राशि में हो रहा है। शनि को कहा जाता है वो कर्म प्रधान, कर्म प्रधान ग्रह है। तो जो भी व्यक्ति अपने अनुशासन के आधार पर कर्म में लगे रहेंगे उनके लिए साल कभी भी खराब नहीं हो सकता। यदि व्यक्ति अनुशासन को छोड़कर विपरीत दिशा में प्रवृत्ति रखेंगे तो उनके लिए विशेष परेशानियां का योग हो सकता है।
ठीक है।
एक चीज़ और भी ध्यान में रखने की बात यह है कि दो दो राशि के लोग थोड़े ज़्यादा सतर्क रहें, एक मिथुन के लिए और दूसरी यह है कि आपको वृश्चिक के लिए।
जी।
ये दो राशि के लोगों को ज़्यादा सतर्क रहने की आवश्यकताएं हैं।
यानी कि आप कह रहे हैं कि मिला जुला असर इस साल में होगा, कई हम संभावनाओं को भी देख रहे हैं तो चुनौतियों से भी हम मुंह नहीं फेर पाएंगे।
प्रगति की अवस्था रहेगी, मार्च के बाद से प्रगति होगी, चेंज के साथ परिवर्तन होगा। कोई भी चेंज, बड़ा चेंज होता है तो कुछ न कुछ शुरुआती दौर में कुछ न कुछ डिफिकल्टी क्रिएट करता है। ये ट्रांजिशन का फेज है जहाँ से शनि जो है कि अपने मकर राशि से कुंभ राशि में जा रहा है, तो ये ट्रांजिशन का फेज जो है सो कुछ अस्थिरता के साथ साथ में बड़े अस्थिरता की तरफ भी इंगित करेगा।
ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका संजीव जी हमारे साथ यहाँ पर आने के लिए और हमारे दर्शकों को नए साल में क्या कुछ हो सकता है, क्या संभावना या फिर चुनौतियां, इन तमाम चीज़ों के बारे में बताने के लिए शुक्रिया आपका।
धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।
abp news आपको रखे आगे।